नमस्कार दोस्तों, आप सभी का वेलकम है P S CLASSES में। जैसा कि आप जानते हैं, सबसे विश्वसनीय और प्रमाणित सूचना लेकर के P S CLASSES प्रयागराज से प्रेजेंट होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं UP TGT PGT EXAM 2022 खुशखबरी जल्द मिलेगी। यूपी में नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन जून में जारी करने की तैयारी, और इसी के साथ साथ हम बात करेंगे 45,000 पदों पर नई लेखपाल भर्ती का विज्ञापन जारी करने की तैयारी, और साथ ही साथ दोस्तों हम बात करेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती पर जल्द कार्रवाई के साथ ही साथ शिक्षक भर्ती में गड़बड़ी पर जांच शुरू कर दी जाएगी। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, राइट साइड में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके, क्योंकि जानते हैं हम सबसे विश्वसनीय और प्रमाणित सूचना लेकर के प्रयागराज से सबसे पहले प्रेजेंट होते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं यूपीएचएससी में जल्द खुल सकते हैं भर्ती के रास्ते, और मामला कोर्ट में जाने के बाद नए अध्यक्ष या सदस्य की हो सकती है नियुक्ति। जी दोस्तों, बड़ी अपडेट आ रही है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग में एक साल से फंसी असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती का रास्ता जल्द ही खुल सकता है। मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट में जाने के बाद आयोग में जल्द ही अध्यक्ष या नए सदस्य की नियुक्ति की जा सकती है। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर के 1017 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी हुए एक साल हो गए। अगस्त 2022 में आवेदन की प्रक्रिया भी पूरी हो चुकी है। फरवरी 2023 में आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल पूरा हो चुका है। और दोस्तों आपको बता दें कि और सदस्यों के भी 6 में से 4 पद खाली, कोरम पूरा न होने से भर्ती फंसी हुई है। लेकिन दोस्तों अगर आयोग में एक सदस्य की भी नियुक्ति हो जाती है तो सदस्यों की संख्या बढ़कर 3 हो जाएगी और इन्हीं में से एक सदस्य, एक वरिष्ठ सदस्य को अध्यक्ष नामित करते हुए भर्ती की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। दोस्तों आपको बता दें कि अगर, अगर उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग में सदस्य आते हैं तो इसी के, इसी के पैटर्न पर आपको बता दें कि आपका जो tgt_pgt का एग्जाम है वो भी पुराने आयोग से कराने की तैयारियां शुरू हो जाएगी। तो कोर्ट की लग रही है फटकार दोस्तों, देखते हैं क्या होता है। अब ऐसा प्रतीत हो रहा है कि अगर नया आयोग बनने में विलंब होता है तो आपकी जो भर्ती है वो पुराने, आ, बोर्ड से ही करा करके संपन्न करा दी जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है कि इस बीच भर्ती फंसने से परेशान अभ्यर्थी हाईकोर्ट के में चले गए। मामले में कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा। आयोग के सूत्रों का कहना है कि नए सदस्य की नियुक्ति हो सकती है ताकि भर्ती की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जा सके। तो जब जो है उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग में नए अध्यक्ष की नियुक्ति की जाएगी। तो उसी के पैटर्न पर दोस्तों आपका जो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड है उसमें भी किया जा सकता है। तो आप सभी अपनी तैयारी में लगे रहें, लगातार लगे रहें। जैसे कोई बड़ी अपडेट होगी P S CLASSES सबसे पहले आप तक पहुंचाने की कोशिश करेगा। चलिए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं। आप देख सकते हैं लेखपाल के पैंतालीस सौ पदों पर भर्ती का प्रस्ताव भेजने की तैयारी। प्रदेश में राजस्व लेखपाल के लगभग पैंतालीस सौ और पदों पर भर्ती का इरादा है। राजस्व परिषद लेखपाल के पैंतालीस सौ पदों पर भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को ऑनलाइन भर्ती प्रस्ताव भेजने की तैयारी कर रहा है। और इसी के साथ दोस्तों हम बात करेंगे, आप देख सकते हैं यूपी में नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जून में जारी होगा। किसका जारी होगा आप देख लीजिए। संस्कृत विद्यालयों को जल्द मिलेंगे नए शिक्षक, मानदेय पर नियुक्ति। दोस्तों आपको बता दें कि प्रदेश के राजकीय और अशासकीय सहायता प्राप्त यानी एडेड संस्कृत विद्यालयों में शिक्षकों की कमी जल्द पूरी होगी। इन शिक्षकों की नियुक्ति अस्थायी रूप से मानदेय पर होगी। विभाग की तरफ से भर्ती के लिए निर्देश जारी करने की तैयारी शुरू हो गई है। इससे संस्कृत विद्यालय में शिक्षकों का जो टोटा लगा है वो खत्म हो जाएगा। दोस्तों आपको बता दें कि सूबे में संस्कृत को बढ़ावा देने और संस्कृत को मान्यता भाषा के रूप में अपनाने के लिए, सामान्य भाषा के रूप में अपनाने के लिए सरकार की तरफ से लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। तो दोस्तों चूँकि अभी बोर्ड है नहीं, इसलिए जो है संविदा पर ये भर्तियां शुरू होने जा रही हैं। और इसी के साथ साथ आप देख सकते हैं राजस्थान में मौके हैं तीन हज़ार सात सौ छत्तीस पदों पर देखिए महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के पद खाली हैं। और ये आयु सीमा है और पात्रताएं भी दी गई हैं और इसी के साथ चयन प्रक्रिया के बारे में भी बताया गया है। और इसी के साथ दोस्तों हम बात करेंगे, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, शिक्षक भर्ती में गड़बड़ी पर जांच शुरू होगी। हाँ दोस्तों आप देख सकते हैं कि शिक्षक भर्ती में गड़बड़ी की जांच होगी। अब दोस्तों बता दें कि उच्च शिक्षण संस्थानों में शिक्षकों की नियुक्ति और पीएचडी डिग्री प्रदान करने में उल्लंघन की जांच और निगरानी नियुक्ति नियमित रूप से होगी। नियमित निगरानी के लिए यूजीसी ने इस साल 24 अप्रैल को आयोजित अपनी पाँच सौ अड़सठवीं बैठक में एक अस्थायी समिति के गठन का फैसला किया है। शिक्षकों की नियुक्ति और पीएचडी डिग्री प्रदान करने में कोई अनियमितता मिलने पर यूजीसी ने गंभीर कार्रवाई करने की चेतावनी दी है। तो दोस्तों सब मिलाकर के आज की ये रही बड़ी अपडेट। अगर आप चाहते हैं कि सबसे विश्वसनीय और प्रमाणित सूचना सबसे पहले आप तक पहुंचे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, राइट साइड बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thanks for watching my video.